ग्वालियर उपवन के मुरार थाने में पदस्त सिधार्थ अमर राओ नाम के पुर्धान आरक्चक बंसी पुरा इस्थेत गखती के घर में घुज गया महिला का आरोप है कि उसने महिला के उपरी वस्तरों में रखा मुबाइल चीन लिया और उसके साथ छेड़ चार भी की इस बीच घर के पुरुश सदस से भी यहां आ गए उन्होंने आरक्चक का वीडियो बना लिया और उसे वाइरल कर दिया सिदार्थ नाम के इस पुलिस कर्मी को परिवार के लोगों ने एक कुरसी पर बैठा दिया और उसका वीडियो बना लिया इस दोरान उसे जम कर खरी खोटी सुनाई गई अधिकारियों के पास भी यह वाइरल वीडियो पहुँचा है आरक्चक सिदार्थ राव का मेडिकल कराए गया जिसमें उसके शराब पीने की पुस्टी हुई है इसके बाद S.P. राजेश चंदेल ने सिदार्थ अमर राव नाम के इस परधान आरक्चक को सस्पेंड कर लाइन भिज़ दिया है इसके अलाबा उसके खिलाब विभागी जाँच भी शुरू कर दी गई है पता चला है कि बंसीपुरा में रहने वाले राठो और परिवार के घर बीती रात बारात थाने का प्रधान आरक्चक अचानक पहुँच गया था इस बीच उसने महिला का मोबाइल चीन लिया महिला ने इस आरक्चक पर छेड़ खानी का आरोब भी लगाया है मामला संग्यान में आते ही ठाना प्रभारी मदन मोहन मालविये ने इसकी सूचना वरिष्ट अधिकारियों को दी वरिष्ट अधिकारियों के निरुदेश पर प्रधान आरक्चक का मेडिकल कराए गया बाद में इससे अधिकारियों न सस्पेंट कर दिया सुनिए एडिशनल स्पी गॉलियर निरंजन शर्मा ने इस मामले में क्या बताया मुरार थाना में जो है एक प्रधान आरक्चक कारवाग प्रधान आरक्चक है उसके संबन्द में थाना प्रभारी को सिकायत प्राप चोई थी कि उसमें ड्रिंक कर रखी है तो सिकायत के आदार पर उसका जो है मेडिकल परिक्शन कराया गया और मेडिकल परिक्शन में उसके द्वारा सराब पीने की पुष्टी होने पर उसको ततकाल पुलिस लाइन की रवानगी दी गई है पुलिस लाइन रवाना कर दिया गया और इस संबन में अलग से प्रत्रक से भी कारवई की जाएगी